नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हां दोस्तों, CGPSC में 211 पदों पर शुद्धि पत्र जारी किया है, हम इस पर बात करेंगे। साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण बातों पर हम बातचीत करने वाले। तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है आप उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC VYAPAM तथा अदर एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। जिन्होंने फेसबुक और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जल्दी से जल्द ज्वाइन हो जाइए। तो जल्दी से चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, इस वीडियो में मैंने आपको एक सप्ताह पहले ही बता दिया था कि एसीएफ का पद 28 से 30 पदों पर वृद्धि होने वाली है। और आज की डेट पे CGPSC ने एक शुद्धि पत्र जारी किया जिसमें कि 34 पदों पर जो है वृद्धि कर दी गई। अब ये जो है सीधी सी बात है, अब 211 पदों पर जो है वो भर्ती होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एसीएफ की जो पद है वो बढ़े हुए हैं और वन क्षेत्रपाल के 177 पद है, तो लगभग ऐसे करके 211 पदों पर जो है वो भर्ती हो रही है। इस वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे CGPSC ने नोटिफिकेशन भी जारी किया है। इस नोटिफिकेशन की डिटेल आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो जिन्होंने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। अब रही बात दूसरी बहुत ही महत्वपूर्ण बात, बहुत सारे लोग सहायक संपरीक्षक असिस्टेंट ऑडिटर का जो सेकंड पेपर होता है जो हिंदी है उसके लिए टेस्ट सीरीज़ की मांग कर रहे थे बहुत सारे लोग। तो हमारी संस्था के द्वारा टेस्ट सीरीज़ का आयोजन किया जा रहा है। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी 17 तारीख से इसका टेस्ट स्टार्ट है। 17 तारीख को तीन-तीन दिन के गैप में है और 29 तारीख तक ये टेस्ट चालू होगा और आप सभी इस पर एडमिशन ले सकते हैं। वहाँ पे दिया गया है व्हाट्सअप नंबर, वहाँ पे आप व्हाट्सअप में S A A F two one ऐसा करके आप मैसेज करेंगे, आपको वहाँ पे पूरी जानकारी दे दी जाएगी। और आप सभी जो इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि हमारी संस्था की ही टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करिए, आप स्वतंत्र है, आपको जहाँ भी लगे आप बिल्कुल टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करिए, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ दिलाने से आपको आपकी ज्ञान का पता चलेगा। मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ, ज़रूरी नहीं कि आप सभी हमारी संस्था का ज्वाइन करें, कहीं भी आप जो है सहायक संपरीक्षक का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करिए, पीएससी का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करिए, व्यापम का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करिए, आप बिल्कुल अपने टेस्ट को देते रहिएगा, ज्ञान को अपना बढ़ाते रहिएगा, क्योंकि कभी-कभी हमें ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं टेस्ट में जो एज it is पेपर में आए हुए हैं, तो वैसे हमें लाभ पहुंचता है। यहाँ पे तैयारी अब आपको सिर्फ रिवीजन करना है। अगर आप अभी नया पढ़ेंगे तो उनका सिलेक्शन मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है लेकिन मुश्किल है। अभी आपको सिर्फ स्मार्ट स्टडी करना है, कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं उस उस टॉपिक से, वहाँ से भी जो उन टॉपिकों में भी जो मेन क्वेश्चन रहते हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं उसको आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। जो ये एनालिसिस है आपको टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से बताई जाएगी, तो आप सभी किसी भी संस्था का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो बहुत सारे लोग सहायक संपरीक्षक के एज से संबंधित बातचीत कर रहे थे, तो मैं उन सभी को बताना चाहूँगा कि देखिए सहायक संपरीक्षक का एज जो है, अगर आप छत्तीसगढ़ निवासी तो आपको कोई भी टेंशन की ज़रूरत नहीं है। मिनिमम एज जो है आपको मालूम है और मैक्सिमम एज जो है वो आपको 40 ईयर है अनारक्षित के लिए। बाकी मैक्सिमम जो है वो 45 वर्ष है एस टी एस सी बाकी लोगों के लिए। बाकी जनरल के लिए अगर हम बात करें तो वो जो है आपका सीधी सी बात है कितना है, 40 वर्ष है। तो ये हो गई सहायक संपरीक्षक की भर्ती से संबंधित बात। आप सभी को बता दूं कि CGPSC में आने वाले समय में बहुत ही जल्द एक बम्पर वैकेंसी आने वाली है। आप सभी को बता दूं कि बहुत जल्द CGPSC में बम्पर वैकेंसी आने वाली है। आप इस चीज़ के लिए रेडी रहिए और एक बहुत ही बहुत ही, अ, बोलना चाहिए CGPSC में एक बोलना चाहिए अच्छा माहौल है कि पूरी चीज़ें भर्ती प्रक्रिया समय पे ली जा रही है और व्यापम में भी अब भर्तियां निकल रही है। तो आप सभी इस चीज़ के लिए रेडी रहिएगा कि cgvyapam में भी भर्तियां निकलने वाली है और CGPSC में भी भर्तियां निकलने वाली है। रही बात, बहुत सारे लोग जो पूछ रहे थे कि सहायक पशु चिकित्सा अधिकारी के बारे में, तो देखिए उस पद के बारे में जैसे मुझे अपडेट मिलेगी मैं उस पहले तो पहली बात मैं उस पद के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि उस वो कहाँ तक पहुँचा है और अब अगर हमको और जानकारी मिलती है तो उसके बारे में बताऊँगा। रही बात व्यापम में, जी हाँ, व्यापम में कृषि विभाग का सहायक कृषि विस्तार अधिकारी, मैं क्या बोल रहा हूँ फिर से ध्यान से सुनिए, सहायक कृषि विस्तार अधिकारी के लगभग एक सौ इक्यावन पदों पर भर्ती मिल गई है वित्त विभाग से अनुमति। अब बहुत ही जल्द इसके लिए व्यापम जो है, अ, डी, बोलना चाहिए एडवर्टाइजमेंट है वो जारी करेगा। तो आप सभी के लिए कृषि एग्रीकल्चर वालों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। तो आज का एक छोटा सा वीडियो यहीं तक कि आप सभी के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़, सभी भर्तियां आएगी, आप बस उस चीज़ का रेडी इंतजार करिए और अपनी तैयारी को पुख्ता करिए। तो आज का जो वीडियो है यहीं तक। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे।